नमस्कार दोस्तों, ये एक पीसी मेरे पास आया है। ये लगभग आठ से दस साल पुराना है और इसका अगर मैं कॉन्फ़िगरेशन आपको बताऊँ तो इसमें dual core प्रोसेसर लगा हुआ है थ्री गीगा हर्ट्ज़ का, वन जी बी रैम है और इस पीसी में प्रॉब्लम ये थी कि इसका Hard Disk क्रैश कर गया था। क्लाइंट इसमें बहुत ज़्यादा मेजर अपडेट नहीं करना चाहता है, बहुत अपग्रेडेशन नहीं इंटरेस्टेड है करने के लिए। कारण उसका यह है कि उसका बहुत ही बेसिक वर्क है, एम एस वर्ड और एक्सेल ही पे उनका मैक्सिमम काम होता है। तो इसमें मैंने उनको सजेस्ट करके एक सौ अट्ठाईस जी बी का SSD कार्ड लगाया है और देखते हैं कि इससे स्पीड में क्या फ़र्क पड़ता है, क्योंकि वन जी बी रैम आज के दौर में फोर जी बी भी मिनिमम रैम लोग अवॉइड कर रहे हैं, आठ जी बी पे ज़्यादा जा रहे हैं। तो चार जी बी रैम की जगह पे अभी भी एक जी बी रैम है। तो देखते हैं कि windows ऑन होने में कुछ स्पीड में फ़र्क पड़ता है या नहीं। ये मैंने सी पी यू ऑन कर दिया। जैसा कि आप देख सकते हैं, windows ऑन होने में मुश्किल से 20 से 25 सेकंड ही लगी है। तो इसका मतलब SSD से पुराने computer ओं पे भी फ़र्क पड़ता है स्पीड में, और काफ़ी हद तक हम अगर हार्ड ड्राइव ख़राब हो रही है तो SSD लगाते हैं तो उससे हमारा काम चल जाएगा। अब हम इसमें एम एस वर्ड और एक्सेल भी खोल के देख लेते हैं एक बार कि क्या स्पीड है। ये हमारा खुल गया। कॉन्फ़िगरेशन में आप लोग को पीसी की दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए, पेंटियम dual core है, ई फिफ्टी, फिफ्टी एट हंड्रेड और वन जी बी रैम है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।